आज हम बनाने जा रहे हैं मावा खोया चाशनी वाले गुजिया। तो ये अक्सर होली पर बनता है, होली के ये ख़ास ये रेसिपी है, इसे ज़रूर से सब होली पर बनाते हैं। ये बहुत अच्छा लगता है, बहुत मस्त बनता है। तो देखिए, अगर मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर से करें ताकि हमारा हर एक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप वीडियो से कुछ सीख सके, बना सके। तो देखिए, ये आज चाशनी वाले हम गुजिया बनाने जा रहे हैं। बहुत ही मस्त ये गुजिया बनता है, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे इस चैनल में। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये हम ले लिए हैं मैदा। तो मैदा हम लिए हैं करीब डेढ़ कप के करीब लिए हैं, छोटे कप से, यानी अढ़ाई सौ ग्राम वजन में। अब देखिए, इसे एक बाउल में ले लिए हैं। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी, ये हम डाल दिए हैं बेकिंग सोडा है, थोड़ी सी घी डाल रहे हैं। घी को आप पिघला कर डालिएगा। हम इस तरह से डाल लिए हैं। इसे बढ़िया से हम मोम के लिए डाले हैं। इसे बढ़िया से मसल कर हमें मिक्स कर लेना है इस तरह से। इससे क्या होगा, हमारा गुजिया खस्ता बनेगा, बहुत अच्छा लगता है। ये चाशनी में भी डाल सकते हैं या ये सूखा ऐसे भी खाने में बहुत मस्त लगता है। तो देखिए, ये मिला लिए हैं, हमारा मोम हो गया तैयार। तो ये देखिए, इसमें थोड़ी सी हम नमक डाल रहे हैं, बस बहुत थोड़ी सी। ये मीठा का बैलेंस करता है, इससे टेस्ट अच्छा ही आ जाता है मीठा में। अब इसे भी हम मिला लेंगे। अब इसमें हम थोड़े थोड़े पानी डालकर इसे सॉफ्ट सा आटा हम लगा लेंगे बढ़िया से। जैसे मैदा है, आटा नहीं, जैसे आटा हम गूँथते हैं ना, उसी तरह से हमें सॉफ्ट ये आटा की तरह लगाकर तैयार कर लेना है। तो देखिए, हम थोड़े थोड़े पानी डालकर लगाएंगे, वरना एक बार डालने से हमारा ज़्यादा गीला होने का डर रहता है। तो देखिए, हमारा इस तरह से हम गूँथ कर तैयार कर लिए हैं। ये देखिए, इस तरह से सॉफ्ट। अब इसे क्या करेंगे, ढककर छोड़ देंगे। अब हम मावा को देखते हैं। तो देखिए, मावा को हम थोड़े इस तरह से मसल कर ले लिए हैं। अब इसमें कुछ ड्राई फ्रूट डाल रहे हैं। आपको जो भी फेवरेट, जो भी अच्छा लगता है अपने चॉइस से ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं या स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ी सी काजू को हम इस तरह से कूट कर डाल लिए हैं। अब ये नारियल है, सूखा नारियल, तो इसे भी हम इस तरह से बारीक कट कर डाल लिए हैं। दो से तीन इलायची को हम कवर हटाकर कूट लिए हैं उसका बीज का, और थोड़ी सी नमक मिला, चीनी मिला लिए हैं। अगर आप चाहें तो चीनी ना मिलाकर इसमें चीनी को पीस कर डालिए तो आप ज़्यादा बढ़िया होगा। हम चीनी ही डाल लिए हैं, थोड़ा दिक्कत होता है तो इसलिए हम सलाह देंगे कि आप चीनी को पीस कर डालें।
अब इस तरह से हम आटा जो लगा के हम मैदा रखे थे उसे दो पार्ट में इस तरह से डिवाइड कर लिए हैं। अब एक पार्ट को हम इस तरह से रख कर इसे हम बेल लेंगे रोटी से पतली, या आप चाहे जितना पतले बेले या हल्का मोटी की तरह भी, रोटी की तरह भी मोटा रहेगा तब भी चलेगा। अब क्या करेंगे, ये देखिए हमारा बेल कर तैयार कर लिए हैं। अब इस तरह के कटोरी या ज़्यादा जितना छोटा कर सकते हैं, छोटा बड़ा आप अपने हिसाब से बर्तन ले सकते हैं। तो देखिए हम इस तरह से एक रोटी में हमारा तीन पीसेस निकाल कर तैयार हुआ है। आप चाहे तो गिलास से शेप दे सकते हैं, उससे इसमें चार से पाँच हो जाता है, थोड़ा छोटा छोटा भी होता है। तो देखिए इस तरह से हम इसे कट कर लिए हैं। फिर से जो बचा हुआ है उसमें हम मिक्स कर लिए हैं। इसी तरह से सारे पूड़ियाँ बेलकर हम तैयार कर लिए हैं। अब चलिए अब दिखाते हैं। तो ये थोड़ी सी इसे हम इस तरह से बेलन से इस तरह से बेल लेंगे ताकि हमारा जो पूड़ियाँ हैं थोड़ी सी और पतली हो जाए। तो देखिए इस तरह से हम जो मिक्स बनाए थे मावा का वो इस तरह से डाल लेंगे। आप चाहे तो मोटे रख सकते हैं, हम थोड़ी पतला कर लिए हैं। अब हर तरफ चारों तरफ इस तरह से हम पानी लगा लेंगे ताकि हमारा ये दोनों तरफ से जब इसे चिपकाएं तो चिपक जाए बढ़िया से और खुलेगा। तो ये खुलता है तो तेल में पूरा बिखर जाता है, तो फिर हमारा ये गुजिया अच्छा नहीं बनता है। तो इस तरह से हम चिपका लिए हैं। सॉरी हम वीडियो पर ध्यान नहीं दिए थे और इधर दिखाई भी नहीं दे रहा है। तो इसी तरह से हम पानी लगा के चिपका लिए हैं। अब इसे क्या करेंगे, आप चाहे तो हाथों से शेप दे सकते हैं, पर हम इस तरह से फोक के सहायता से इस तरह से दे देंगे डिज़ाइन। ये बहुत अच्छा हमें डिज़ाइन लगता है, तो इस तरह से हम दे दिए और जल्दी से भी हो जाता है। तो आप चाहे तो हाथों से भी दे सकते हैं या इसका सांचा आता है उससे भी दे सकते हैं। हम इस तरह से हाथों से नहीं दे के कांटे से के मदद से दे रहे हैं। अब इसी तरह से एक और बनाकर दिखाते हैं। तो देखिए ये बहुत ही इजीली, बहुत ही आसानी से ये हमारा बन जाता है, इसलिए हम ऐसे बना रहे हैं। आप चाहें तो अपने हिसाब से सांचे पर या हाथ से बना सकते हैं। हम इस तरह से बना लेंगे सारे को। तो देखिए दो पीस हमारा बनकर तैयार हो गया है। देखिए कितना अच्छा से बना है। तो देखिए है अच्छा और आसानी भी है, बहुत जल्दी से बन जाता है। तो अब क्या करेंगे, एक गोल हम बनाकर दिखाते हैं, जैसे कि चंद्रकला बोलते हैं मिठाई, तो वो भी इसी तरह से बनता है। प्रोसेस बिल्कुल सेम रहता है, पर उसका आकार गोल का रहता है और उसे हाथों से उसमें डिज़ाइन दिया जाता है, पर हम हाथों से नहीं दे रहे हैं। बस हम सारे को इसी तरह से कांटे की सहायता से हम डिज़ाइन दे दिए हैं। देखिए इस तरह से थोड़ी ज़्यादा बड़ी हो गया है, बेल लिए इसलिए, अगर बिना बेले बनाते तो अच्छा होता। तो देखिए सारे पीसेज हम इस तरह से बनाए हैं, गोल सिर्फ एक ही बनाए हैं। तो ये देखिए हमारा कितना अच्छा से बन गया है। देखिए एक हमारी बेटी बनाई है इस तरह से छोटा। तो अब चलिए, अब इससे पहले सबसे पहले हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो चाशनी के लिए ये लिए हैं हम, ये दो सौ ग्राम हमारा चीनी है। इसमें थोड़ी सी यानी कि एक कप के करीब हम पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। अब ये हम देखिए इतना पानी डाल लिए हैं। बल बिल, बिल्कुल हमको ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं बनाना है, एक तार का नहीं बनाना है, बस हल्का सा चिपचिपा रहना चाहिए। तो इस तरह से हम चलाते हुए इसे पहले चीनी को मेल्ट कर लेंगे। तो ये देखिए इस समय हमारा चीनी बढ़िया से घुल रहा है। तो इसमें हम डाल देंगे कुछ केसर के धागे, इससे कलर भी अच्छा आता है, फ्लेवर अच्छा आता है। तो डाल लिए हैं केसर। आप बिल्कुल नहीं मन है तो स्किप कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। तो अब क्या करेंगे, इसे ऐसे ही चलाते हुए हमें एक चिपचिपे से हमें चाशनी बनाकर तैयार करना है। तो देखिए बढ़िया सा उबाल आ गया है। तो बस हमारा चाशनी बनने में ज़्यादा समय नहीं है। तो देखिए कितना आसानी से बहुत झटपट सा बनकर तैयार हो गया हमारा चाशनी। अब कढ़ाई चढ़ा दिए हैं, तेल डाल दिए हैं। तेल हमारा गर्म हो गया है। तो हमें तेल को हाई फ्लेम नहीं करना है, बिल्कुल नॉर्मल तेल गरम रहे उसी समय हमें डालना है। आप चाहे तो घी का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर सेम प्रोसेस रहेगा। तेल बहुत ही नॉर्मल गरम होना चाहिए। ज़्यादा गरम से क्या होता है कि हमारा जो ये गुजिया है वो जलने लगता है और क्रिस्पी नहीं होता है। तो इस तरह से हमें लो गरम तेल पर हमें डालना है और इस तरह से हमें तेल को उछालकर ऊपर से इस तरह से ऊपर से भी फैला देना है ताकि थोड़ा कच्चापन दूर हो जाए। तो ये देखिए इसे हमें ऐसे ही लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें इसे फ्राई करना है। हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा, वरना ये हमारा रेसिपी अच्छा नहीं बनेगा। अब इसे उलटते पुलटते हमें क्रिस्पी होने तक पका लेना है, बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर। ध्यान रहे हाई फ्लेम पर कभी मत कीजिएगा। अब देखिए हमारा कितना अच्छा कलर आया है, सुनहरा सा, बहुत ही मस्त हमारा ये गुजिया तलकर तैयार हो गया है। तो देखिए इस तरह से हम इसे निकाल लेंगे। तो ये देखिए सारे हम निकाल लिए हैं। अब हमारा ऐसे ही सारे बना लिए हैं। अब चाशनी जो बना के रखे थे हमारा ठंडा हो गया था, तो इसे थोड़ी सी हम गर्म कर लेंगे। ये देखिए Mawa Gujiya हमारा सारा फ्राई हो चुका है। तो अब चलते इसे चाहिए तो आप ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। अगर आप थोड़ा रसीले खाना चाहते हैं तो इस तरह से रस में डुबोकर बना लीजिए। और देखिए चाशनी भी हमारा गर्म हो गया है, तो इसे हम वो निकाल लिए हैं, गैस को बंद करके हटा लिए हैं। अब इसमें गुजिया डाल लेंगे, जितना कि आएगा इसमें डाल लेंगे हम। आप कुछ ऐसे ही रख लेंगे क्योंकि हमारा बेटा जो है वो चाशनी वाला नहीं खाता है, वो सूखा खाएगा। तो देखिए कितना अच्छा Mawa Gujiya बनकर तैयार हो गया है। तो आज का रेसिपी कैसा लग रहा है फ्रेंड्स, अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर से करें ताकि हमारा हर एक वीडियो सबसे पहले आप तक आ सके। और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर से कीजिएगा ताकि हमें भी पता चले कि हमारा ये रेसिपी कैसा लग रहा है। हमारा व्यूज़ नहीं बढ़ रहा है फ्रेंड्स, सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहा है। प्लीज़ प्लीज़ फ्रेंड्स आप लोग मुझे मदद कीजिए, मेरे वॉच टाइम भी घट रहा है, बहुत मेहनत करते हैं। प्लीज़ फ्रेंड्स आपका एक मदद हमारे लिए बहुत बहुत मदद साबित हो सकता है, तो ज़रूर से कीजिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए इसे हम तोड़कर दिखाते हैं कितना अच्छा अंदर से खोखला, बहुत ही मस्त ये मावा पघिल कर कितना अच्छा हो गया, देखिए फूल कर। तो चलिए फिर मिलते हैं नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you and take care, bye bye.